वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप अपने फ़ोन के कॉन्टैक्ट को अपने Google Drive में किस तरह से अपलोड कर सकते हो। तो सबसे पहले आपको अपने contacts को जो है ओपन करना है। contacts को ओपन करने के बाद अब आपको यहाँ ऊपर इन थ्री डॉट्स पे क्लिक करना है। थ्री डॉट्स पे क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ पे कॉन्टैक्ट सेटिंग्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। कॉन्टैक्ट सेटिंग्स पे क्लिक करने के बाद अब गाइस आपको यहाँ पर इंपोर्ट एक्सपोर्ट कॉन्टैक्ट वाला ऑप्शन दिख रहा होगा। अब आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है। इंपोर्ट एक्सपोर्ट कॉन्टैक्ट पे क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ पे एक्सपोर्ट टू स्टोरेज डिवाइस पे क्लिक करना है। इतना क्लिक करने के बाद गाइस अब आपको अपने कॉन्टैक्ट को सिलेक्ट कर लेना है। सो गाइस आप यहाँ सिलेक्ट ऑल पे क्लिक करके जो है सबको सिलेक्ट कर सकते हो। इतना करने के बाद अब आपको यहाँ नीचे इस एक्सपोर्ट वाले बटन पे क्लिक करना है। एक्सपोर्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद अब आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस होगा। अब गाइस आपको सिंपली इस कॉन्टैक्ट जो फाइल इस तरह से बन के आ जाएगी आपके सामने। आपको यहाँ सिंपली सेव पे क्लिक कर देना है। और गाइस सेव पे क्लिक करने के बाद आपकी जो कॉन्टैक्ट फाइल है आपके ड्राइव में अपलोड हो जाएगी। सो मैं आपको दिखाता हूँ कि वो जो फाइल है वो कहाँ अपलोड हुई। सो इसके लिए सबसे पहले आपको अपने Google Drive को ओपन करना है। Google Drive को ओपन करने के बाद अब गाइस आपको यहाँ न्यू फोल्डर मिलेगा, या गाइस आपको जो है यहाँ ऊपर नोटिफिकेशन आ जाएगी किस ड्राइव में जो है अपलोड हुआ है। तो मैं आपको डायरेक्टली वो ओपन करके दिखाता हूँ। सो गाइस जैसा कि आप देख सकते हो कि हमारी जो कॉन्टैक्ट वाली फ़ाइल है वो यहाँ पे जो है अपलोड हो चुकी है। सो इस तरह से आप भी अपने Google Drive में अपने कॉन्टैक्ट को अपलोड कर सकते हो। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करके जाना, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना।